हेलो फ्रेंड्स, मैं Rahul Kumar as a postal assistant work कर रहा हूँ। बहुत सारे लोगों का सेम कमेंट था, इसलिए उस कमेंट के बारे में मैं आंसर देने वाला हूँ। कमेंट ये है कि भाई आप कौन से स्टेट में वर्क कर रहे हो और आपका डिवीज़न कौन सा है। मेरा स्टेट है महाराष्ट्र डिवीज़न, मुंबई डिवीज़न है, मुंबई जीपीओ डिवीज़न है। और फिर बहुत लोगों का कहना है कि भाई अब अपने ऑफिस का टूर करवाओ। तो देखो उसका वीडियो हम बना सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा इलीगल हो जाएगा क्योंकि मेरा जो बिल्डिंग है वो हेरिटेज है। वहाँ फ़ोटो लेना और वीडियो तो सख्त मना है बनाने को, वैसे बना सकते हैं, लेकिन भाई कभी बाद में ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो ऐसा कुछ नहीं हम करना चाहते जिससे मेरी नौकरी को कुछ भी प्रॉब्लम हो, इसलिए नहीं बना के दिखाना चाहते। लेकिन बाहर बाहर कोशिश करेंगे आपको दिखाने का अगर मौका मिलेगा तो। लेकिन लेकिन ये बता दें कि मेरे ऑफिस में टोटल 914 स्टाफ है, जिसमें से 500 500 के लगभग सोच लो Postal assistant है और उसमें सुपरवाइज़र ये सब मिला के 200 mts, 100 पोस्टमैन है और फिर इधर उधर फिर आउटसाइडर होके 914 स्टाफ टोटल बनता है। तो आप सोच सकते हो कितना बड़ा होगा, क्योंकि ये ब्रिटिश टाइम का है और हेरिटेज है, इसलिए थोड़ा डर लगता है ऑफिस टूर करवाने में, क्योंकि अगर कुछ बाद में प्रॉब्लम हो जाए कुछ आ, तो अपने तो पता है आप लोगों को कि, कि सरकारी नौकरी का नहीं कुछ हुआ तो नहीं कुछ हुआ, अगर होता है तो सारा डायरेक्ट चार्जशीट मिलता है। छोटे मोटे कारणों से अगर ये सब मिल जाए तो वो भी अच्छी बात नहीं है, इसलिए अभी तक हम ऑफिस का टूर नहीं करवाए, नहीं तो कब का वीडियो बना के डाल देते। पूछना है, बार बार पूछना है कि भाई मुंबई में, मुंबई शहर में कितना खर्च हो जाता है और कितना सेविंग हो जाता है। तो मेरा यही कहना है कि देखो खर्च तो आप पे डिपेंड करता है कि मान लो आप ड्रिंक करते हो या गुटखा खाते हो या फिर कुछ फालतू चीज़ों की शौक है, सिगरेट पीने की शौक है, तब तो फिर तो आपका खर्च बहुत होने ही वाला है, वो आप कहीं भी रहोगे तो खर्च होगा ही। लेकिन फ़िलहाल अगर आप मुंबई में जैसे जिस जगह हम हैं तो वहाँ से मेरा ऑफिस फिफ्टीन पंद्रह मिनट के रास्ते पे है। तो अगर आप यहाँ रहते हो तो यहाँ पंद्रह से सोलह हज़ार रुपया में रूम मिलता है, शेयरिंग करके आप रह सकते हो दो तीन लोग। और फिर खाने का तो एज़ यूजुअल आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या खाते हो क्या नहीं खाते हो, लेकिन फिर भी मान के चलो अगर शेयरिंग में रूम लिए सिक्सटीन थाउजेंड लग रहा है तो आठ हज़ार, और फिर आठ हज़ार खाने में सोलह हज़ार, और आपको मिलेगा कितना, फोर्टी फोर थाउजेंड समथिंग मिलेगा। तो आप सोच लो कि twenty eight thousand in hand आपका बचने वाला है। और अगर आप इससे दूर रहोगे तो वो आठ हज़ार में ही रूम मिलेगा, उसमें अगर आप शेयरिंग रहते हो तो चार हज़ार रुपया आपका जाएगा और उसके बाद फिर आप सोच लो आपको खाने में मान लो आठ हज़ार खर्च है तो बारह हज़ार फोर्टी फोर थाउज़ेंड मिल रहा है तो थर्टी टू थाउज़ेंड आपको इन हैंड सैलरी बचने वाला है। वो सब आप पे डिपेंड करेगा कि आप कितना खर्च करते हो और उससे भी ज़्यादा आप अगर दूर रहते हो तो पाँच से छः हज़ार रुपया में आपको रूम मिल जाएगा, दो तीन लड़का अगर रहते हो तो देख लो कितना खर्च आता है। ये सब आप पे डिपेंड करता है कि कितना अगर बहुत लोग का ऐसा है कि खाना बनाने नहीं जानता है, बाहर ही खाएगा तो उसको ज़्यादा खर्च है। बहुत लोग ऐसे ऐसा है कि वो रूम पे ही बनाएगा तो उसको कम खर्च है तो खर्च आप पे डिपेंड करता है। हाँ रही बात रूम रेंट की तो रूम रेंट जो है वो आप ऑफ़िस से कितना नज़दीक हो, या मेरे पास अगर आपका जॉब लगता है, मेरा जो ऑफ़िस है उसके बारे में बोल लें। दूसरी जगह लगेगा तो वहाँ तो और कमी है रूम रेंट, लेकिन मेरे ऑफ़िस से अगर फोर्टी मिनट्स के रास्ते पे रहोगे तो छः सात हज़ार रुपया में आपको रूम मिल जाएगा। और पंद्रह से बीस मिनट के रास्ते पर रहोगे तो पंद्रह से सोलह हज़ार रुपया में रूम मिलता है, जिसमें दो तीन लोग जब तक शादी नहीं हुआ रहता है तो रहता है। फिर जब तक आपकी शादी होएगी तो आप अप्लाई करना क्वार्टर के लिए। तो क्वार्टर आपको दो तीन साल में क्वार्टर मिल जाता है वैसे। तो क्वार्टर जब अप्लाई करोगे आप तो आपको क्वार्टर मिल जाएगा तो आप क्वार्टर में रहना। तो वहाँ तो आपका जो एच आर ए कटता है, हाउस रेंट अलाउंस जो आपको मिलता है वो नहीं मिलेगा। बस इतना ही सात आठ हज़ार जो है वो नहीं मिलेगा आपको, सैलरी में उतना कम हो जाएगा। तो मेन फंडा यहाँ का रहने का वही है। ऑफिस के पास रहने से एक ही फ़ायदा है कि अगर आप पढ़ना चाहते हो, फर्दर स्टडी करना चाहते हो तो आराम से आप कर सकते हो, क्योंकि आने जाने में पंद्रह बीस मिनट जाएगा तो आप फिर आके रूम पे पढ़ सकते हो। और अगर ज़्यादा ट्रैवलिंग करोगे तो फिर पढ़ने में थोड़ा दिक्कत होता है। लेकिन बहुत लोग दूर रह, दूर ही रहता है ज़्यादातर लोग, बहुत लोग जिसको मन है वो नज़दीक भी रहता है। तो वो सब आप पे डिपेंड करता है कि कितना खर्च करना है, कितना खर्च नहीं करना है। बहुत लोगों का पूछना है कि भाई Postal assistant में साल में कितना पेमेंट बढ़ जाता है, तो मेरे हिसाब से साल में तो लगभग चार से पाँच हज़ार के लगभग बढ़ता है, एक साल में चार हज़ार के लगभग बढ़ जाता है। और अभी बहुत बढ़ने वाला है क्योंकि है कुछ फार्मूला था आ, मतलब सैलरी का, वो कंप्लीट होने वाला है। जैसे जनवरी में अगर अपना डीए फिफ्टी परसेंट हो जाता है तो सरकार कुछ एक्स्ट्रा देने वाली है, वो सब मतलब जनवरी के बाद मार्च तक में कुछ अच्छा बढ़ने वाला है, अपना सैलरी अचानक हाइक करेगा। क्योंकि सरकार जो बोलने बोली थी कि अगर फिफ्टी परसेंट डी ए हो जाएगा तो थर्टी परसेंट, अभी सत्ताईस परसेंट एच आर ए चल रहा है तो उस समय thirty percent H R A हो जाएगा। और भी कुछ कुछ बोली है बढ़ेगी तो वो भी बढ़ने वाला है। बहुत लोगों का ये पूछना है कि बोनस कब मिलता है अपने डिपार्टमेंट में। Postal assistant को बोनस अक्टूबर में मिलता है, अक्टूबर से नवंबर के बीच, मतलब दुर्गा पूजा या दिवाली में। कभी कभी मेनली दुर्गा पूजा में ही बोनस मिलता था तेरह से चौदह हज़ार के बीच में, लेकिन सरकार वो कभी कभी दिवाली दिवाली में भी मिलता, मिल जाता है। इस बार तो शायद दिवाली में ही मिला था, लेकिन लगभग चांस रहता है कि दुर्गा पूजा में आपको बोनस मिल जाएगा। तो कंप्लीट वे में ये समझ सकते हो कि आपका जो सैलरी अभी forty four thousand something in hand मिलने वाला है, अगर वो बोनस को भी आप ऐड करते हो तो फोर्टी फाइव थाउज़ेंड समथिंग आपको मतलब फोर्टी सिक्स थाउज़ेंड के लगभग मंथली आपको सैलरी मिलेगा। साथ में साल, एक साल कंप्लीट होने के बाद आप एलटीसी ले सकते हो। आप अगर अपने होम टाउन जाते हो तो एक साल में आने जाने का जो थर्ड एसी का खर्च है, वो आपको सरकार देगी। चार साल में ऑल इंडिया टूर का फैसिलिटी रहता है। ऑल इंडिया टूर अपने फैमिली मेंबर के साथ कहीं भी जाओ, जो भी जाने आने का खर्च होगा वो सरकार आपको बियर करेगी। और फिर अगर सेंट्रल गवर्नमेंट का फैसिलिटी है वो सब Postal assistant को है। मतलब पोस्ट, बहुत लोगों का बार बार ये भी पूछना है कि क्या इसमें मेडिकल फैसिलिटीज़ मिलती है या नहीं मिलती है। तो मेरा यही कहना है, मिलती है। और अभी हम बताते हैं कि एक ऑफिस के बंदे का शायद हार्ट में या किडनी में कुछ प्रॉब्लम हो गया था तो सर मतलब ऑफिस से उसको फोर्टीन लैक्स रुपीज़ दिया गया उसके मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए। और ये ऐसा ज, ज, मतलब आप ये भी क्वेश्चन बार बार रहे है कि आप अभी अपने ऑफिस में क्या करते हो। देखो स्टार्टिंग में जब हम आए थे तो मेरा ऑफिस जो है वो बहुत बड़ा है, उसमें ट्वेंटी सेक्शन है, ट्वेंटी। तो मेरे ऑफिस का क्या रूल है कि अगर आप उस ऑफिस में एक बार ज्वाइन करते हो तो उसी ऑफिस के अलग अलग सेक्शन में जब तक आप रिटायर नहीं कर जाते हो तब तक आप उसी में हर तीन साल के बाद रोटेशनल ट्रांसफ़र होता है। तो जीपीओ का ये रूलिंग है, तो मैं भी यहाँ जीपीओ में ही हूँ। तो सबसे पहले जब हम आए थे तो उस टाइम हम सेविंग बैंक एक सेक्शन है जहाँ बैंकिंग रिलेटेड जो भी वर्क है उस जगह काम किया जाता है। उसके बाद अभी हम अकाउंट सेक्शन में आए हैं। तो अकाउंट सेक्शन में मेरा काम क्या है, क्योंकि हमारे पास MTS number of staff बहुत ज़्यादा है, तो mts सिर्फ मेरे को mts का जो बिल पे मतलब पेमेंट का जो भी एरिया है सब मेरे को देखना है। रिटायरमेंट का जो पेमेंट मिलता है और जो हर मंथ पेमेंट मिलता है वो सब मेरे को देखना है। और पोस्टमैन के लिए अलग है, आ, क्या कहता है, Postal assistant के लिए दो पीए लगा हुआ है, वो उसके पेमेंट या सैलरी रिलेटेड रिलेटेड सारी चीज़ देखने के लिए। तो मेरा काम अभी mts का सैलरी बनाते हैं। देखो वर्कलोड वर्कलोड के बारे में जितना हम बता सकते हैं ये ऑफिस टू ऑफिस डिपेंड करता है। और मेरे हिसाब से ऐसा नहीं है कहीं भी कि आप आए बैठ के चले गए, काम तो आपको करना ही पड़ेगा। और फिर एक चीज़ और है कि आप लोग जब जैसे CGL 2022 वाले 18,000 अगर आप ज्वाइन करोगे तो पहले से जो काम है, पहले से जो वर्कलोड है वो आपको ये भी सोचना पड़ेगा कि वो वर्कलोड कम होगा ही होगा। क्योंकि अगर मान लो अभी 200 स्टाफ है किसी भी ऑफ़िस में और एकाएक पचास स्टाफ आ जाएगा तो सोचना है कि इस जॉब में रह के पढ़ पाएँगे या नहीं पढ़ पाएँगे। देखो टाइम जैसे मेरा, मैं मैं अपने बारे में बताता हूँ। मैं साढ़े नौ बजे सुबह अपने ऑफ़िस के लिए निकल जाता हूँ और रूम तक आते आते साढ़े छः छः पैंतालीस हो जाता है। तो अगर चाहें तो साढ़े सात से रात के साढ़े बारह बजे तक पढ़ सकते हैं, एक बजे तक पढ़ सकते हैं, दो बजे तक पढ़ सकते हैं। अगर और सुबह लेट से जगें और ऑफ़िस ही चला जाए या ढाई बजे तक पढ़ सकते हैं, सुबह लेट से जग के डायरेक्ट ऑफ़िस चले जाएँ। तो वो सब आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना डिसिप्लिन वे में रह के पढ़ते हो। तो अगर आप पढ़ोगे चार से पाँच घंटा, क्योंकि आपने देखो, आप एक एग्ज़ाम निकाल चुके हो, आपको सिर्फ़ रिवीजन की ज़रूरत है। जो स्टार्टिंग फ़ेज़ में लड़का को आठ दस घंटा चाहिए पढ़ने के लिए, वो उसकी ज़रूरत आपको अब है नहीं। तो आप आराम से दूसरा जॉब निकाल सकते हो। मेरा हो सकता है आप कुछ भी कर सकते हो, लेकिन हाँ डिसिप्लिन वे में रहोगे तो आप कर सकते हो। तो चलो बहुत हो गया, वीडियो भी लॉन्ग हो गया। और हाँ लास्ट में जाते जाते ये यही बोलना चाह रहे हैं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, भाई को आगे बढ़ाओ, लाइक करो, और कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो मेरे को टेक्स्ट करो। कोशिश करूँगा कि आपके सवाल का जवाब दे सकूँ, और अगर नहीं पता रहेगा तो किसी से पूछ के, क्योंकि देखो बहुत ऐसा चीज़ है जो कि फ़र्स्ट टाइम फ़र्स्ट टाइम हो रहा है, और इसके पहले तो हम कभी वीडियो बनाए नहीं है, या आप जो क्वेश्चन कर रहे हो वो तो नॉर्मली सबके साथ होता नहीं है। तो ऐसा बहुत ऐसा क्वेश्चन है जिसका आंसर किसी के पास नहीं है जो आप पूछते हो। तो मैं भी कोशिश करता हूँ कि किसी से पूछूँ, लेकिन कोई बता ही नहीं पा रहा है। इसलिए आपके कमेंट में अगर मैं आंसर नहीं दे पा रहा हूँ तो सोचो कि मैं किसी वो आंसर खुद नहीं जान रहा हूँ या फिर किसी से पूछ भी रहा हूँ तो वो नहीं बता पा रहा है। इसलिए कभी-कभी ऐसा हो जाता है। चलो भाई को सपोर्ट करो, आगे बढ़ाओ और चैनल को सब्सक्राइब करो। रात भी बहुत हो गया है। चलो थैंक यू, गुड नाइट और गुड नाइट ही भाई।